जिन पार दर्सन जी पनायान भगवान की पूजा हो यह चक मन भरके और मज़ा आया सिभा गन्ने में नारायन भगवान की कि आपको मलूँन सपलता के लिए जीवन मौनमति के लिए सुर्य नारायन की पूजा से बहतर मतलब पूजा नहीं होती है सफलता का जो कारक देवता है वो नायान भगवान है सुर्ज नायान भगवान है सफलता है नहीं कि उससे मिलती है आशरवास से मैं अमुमन जो विद्ध्यारती है परिच्छारती है उन सबको इनकी सिवा करने का वो देता हूँ जबढ़तस्त तीज मन्त्र है वह वही है जो मैं आपको बताता हूँ हमेश्ञ ओं हुल्य गयनी पला सब्सक्राहाँ है यह सतियोग के साफ सले कि कल्योग की जिता दूमि abonn वा उनके सबको मालूम होगा जो भी अच्छे विद्वान होंगे कलियों में हर चीज का प्रभाव चार गुणा करने पर मिलता है कि क्यों बार बार आप लोगों कहता हूं साधना रिपीट करिए इसलिए कहता हूं इसलिए तो मुझे उन चीजों पर हसी आती है लोग बार कहते हैं दो दिन पांस दिन में कुछ देवता ऐसे हैं जिनका जिनकी सेवा का उपसर भागश अलिए वक्तियों को ही मिलता है वह क्यों मिलता है आप जिप सूचेंगे वह इसलिए कि जब तक आपके प्रारव धक्षा नहीं हो उच्छ कर्व नहीं हो तब तक आपको इनकी सेवा का मतलब है कि मुखा ही न इन देवताओं में बताओं को ने एक तो भागवान विश्णू ये भागवान क्रश्णू हनमान बाबा संकर जी का आधी पुरुश्रूब सौम्मे संकर और अपने राधा जी पार्वती जी अरेद्रा गणेश दट्त त्रे भगवान ऐसे कई देवता हैं अब आप जो कहेंगे कि असे तो किसी भी देवता का भाग्य साली नहीं करता है पुझे ऐसा नहीं है इनके नजदीक जाने के लिए काफी चीजों का उद्धे होना पन्नेयों का उद्धे होना जी काशे कहते हैं सो बाग गी होत आपको बिशेश करपा चाहिए आपके कुल देवता की आपके इस्तु देवता की अगर ऐसा नहीं होता तो हर कोई इनके सिद्ध होते हैं आप देखा होगा कि सौम में देवता की ओपास ना और चुपा या फिर उच्छेतम सेने की महविद्या की करपा वो मिलने के बाद आदमी में कई चीज़ा आती है एक उसकर जो अपने खुद का लोग होता है वो कंट्रॉल होता है दूसरा संसार के प्रती माया और वह माया में भी रहेगा तो संसार में दिलिप्त नहीं होगा और एक चीज और भाव हर चीज के लिए उसके मन में मतलब संभाव रहेगा आपने चाहिए अब मुझे चलिए आपको कभी परिक्षा ले नहीं हो तो मेरी लेकर देखना यह कहना तो बेकार ले चुके हैं काफी लोग मेरी परिक्षा इस पिस है कि मैं जब इतनी बड़ी बातें कहता हूं तो क्या होता है कि किसी भी अच्छी चीज को जो बहुमूल यह उसको देखकर के आँखों में चमक आ जाया तो समझ लीजिए बेत्ती लाल्ची है अग्याट है सुद्य नायरना की पूजा का जो बिधान है मैंने बताया जवाब को किसी भी रभी वार्या किसी भी पंचमी से सुखल पक्च लिया है कि आप एक क्यामन माला रोज जो मंत में बताया है ओ मरीम नहीं सुद्य अधित दस्रीम क्यामन माला रोज लगादर कड़ते चले जाईए पर इसका प्रभाव नांती है तो मुझे बताईएगा आपको आपके आसपास अलगी औरा दीखेगा अलगी रूर्जा दीखेगा कि पूजा करने के बले के आहां में चमक यूश्ए करने के बाले के अंक हम ने चमक ही है लग होती है अलगी ओर्जा होती है प्रभा ऊता तेज होता है और सरकारी छेत्र में उसको हर्द्न में सफलता मिलती प JJGh तो आप इसको करके अवश्च देखें सुर्य नायान के पूजा को मुझसे कही लोग सफलता के बारे में और जीत के बारे में तो सुर्य नायान कभी प्रावस्त नहीं होते अगर इनका साधक सच्छा साथ बेक और अच्छा है बलाई गनने वाला कभी प्रावस्त नहीं होग जो जो आप सूर्ज उपाजना के नजदीद पहुंचेंगे तो तो आपका तेज बढ़ता जाएगा कि आपके जो आपका प्रवाव है वह बढ़ता जाएगा बस के लिए आवश्या के बातों में सत्यता रखना व्यावार में आच्रह में सुद्धता रखना और किसी भी पक्षबास से दूर जैना तो सुर्ज नायन की लक्षण है आपको मालूम है करी लोग उल्टे उल्टे चीज़ें बता देते हैं जैसे सनी खराब होता है तो सुर्ज की पूजा बता देते हैं इसा कभी नहीं करवाना चाहिए इतना मृत्य तुल लकष्ट हो जाएगा पिता पुत्र होते हुए भी शनी सुर्जे एक दूसरे के पूरक होते हुए भी एक दूसरे से अलग हैं वो है जो सुर्ज नायन है टेजस रुपहला साइन चमकता हुआ सनी है अंदकार का प्रतिक कलियोक का देवता काला रंग वो सब चीज़ा आप समझ लीजिए इसी चीज़ से तो अगर सुर्जे वाला वेक्ती है और वो सनी की उपासना करवाद हो और सुर्ज उसका बली हो तो उसकी जीवन में उठा पटक हो जाए तो कई लोग यह चीज़ा नहीं समझते कुंदली के यही करान होते हैं गुरू लोग होते हैं जो बढ़िया उनको कुंदली से ही बता सकते कि कौन से देवता क्यों पासना नहां पासबर होती है कि चलिए मित्रो आज के लिए अतना ही एक सुर्ज नाना के पुझा करते हुए की बीडियो बना लिए देख डालेंगे कभी बाद में जैम्मा बवानी जैम्मा मातराणी आपको यह बता दूँ आपको जो मैंने अभी बताया कि आपको सुर्ज नाना के मंत्र का वह आप च